दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा एक रेगुलर सब्सक्राइबर है और चैनल का नाम है दोस्तों गोल फाइंडर, और इन्होंने दोस्तों रिक्वेस्ट किया है कि सर आपसे निवेदन है कि पीडीएफ पर लिख लिख कर कैसे पढ़ाएं, इसके बारे में एक वीडियो बनाएं, मुझे इसकी बहुत आवश्यकता है, थैंक यू सो मच। तो दोस्तों ये गोल फाइंडर हमारे रेगुलर सब्सक्राइबर है और इनके रिक्वेस्ट पे दोस्तों ये वीडियो मैं बना रहा हूँ कि पीडीएफ पे लिख लिख कर हम कैसे आसानी से पढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी ये सीखना है कि पीडीएफ पे लिख लिख कर हम कैसे पढ़ा सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो पे बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Edtech Mitra. तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको पीडीएफ बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो पीडीएफ कैसे बनाएंगे, तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपना जो कंटेंट है, जो भी चीज़ें आपको पढ़ाना है वो चीज़ें दोस्तों आपको एम एस वर्ड पे पहले टाइप कर लेना है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले आप इस तरह का जो है क्वेश्चन आप टाइप कर लेंगे, या जो भी चीज़ें दोस्तों आपको पढ़ाना है वो सबसे पहले आप एम एस वर्ड में टाइप करके जो है कंटेंट अपना रेडी कर लेंगे। कंटेंट रेडी होने के बाद दोस्तों आपको उसके बाद दोस्तों आप फाइल टैब पे क्लिक करेंगे। फाइल टैब पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है एक्सपोर्ट का, एक्सपोर्ट पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है क्रिएट पीडीएफ। दोस्तों आप क्रिएट पीडीएफ पे आप क्लिक कर दीजिए और उसके बाद दोस्तों आप इसे जहाँ भी सेव करना चाहते हैं आप इसे सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ मैं इसे डाउनलोड फाइल में इसे सेव कर लेता हूँ, ठीक है। और इसका मैं नाम रख देता हूँ मैथ, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से पब्लिश पे क्लिक कर देना है। तो ये दोस्तों आपका जो कंटेंट है ये, ये दोस्तों आपका एम एस वर्ड से पीडीएफ फाइल में ये बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये हमारा जो है पीडीएफ बन गया है, ठीक है। तो इस तरह से आपका पीडीएफ बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप इसे क्लोज कर देंगे। तो दोस्तों आप सबसे पहले क्या करेंगे, एम एस वर्ड में अपना कंटेंट टाइप कर लेंगे। कंटेंट टाइप करने के बाद दोस्तों आपको पीडीएफ बना लेनी है, ठीक है। पीडीएफ बन जाने के बाद दोस्तों आप इसे डेस्कटॉप पे रख सकते हैं या जहां भी रखना चाहें आप रख सकते हैं। तो दोस्तों पीडीएफ पे लिख लिख कर पढ़ाने के लिए दोस्तों आपके पीसी में एक सॉफ्टवेयर पहले से इंस्टॉल होता है। जब दोस्तों आप विंडो इंस्टॉल करते हैं या आप नया लैपटॉप या कंप्यूटर खरीदते हैं तो दोस्तों उसमें एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होता है जिसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट एज। तो ये दोस्तों आपके पीसी में पहले से इंस्टॉल होना चाहिए। दोस्तों अगर आपके पीसी में माइक्रोसॉफ्ट एज इंस्टॉल नहीं है तो दोस्तों आप इसे गूगल पे सर्च करके आप वहां से डाउनलोड करके इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों इसे डाउनलोड करना और इंस्टॉल करना बहुत ही आसान है। आप सबसे पहले गूगल क्रोम ओपन करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप गूगल में टाइप करेंगे माइक्रोसॉफ्ट एज फॉर विंडो 10, ठीक है। इस तरह से आप लिख करके आप सर्च कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों जो पहला लिंक आएगा उस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको इस उसके बाद दोस्तों इसे डाउनलोड करने का लिंक आपको वहां मिल जाएगा और वहां दोस्तों आप क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेंगे। देन दोस्तों आप रन कर लेंगे। रन करने के बाद दोस्तों आप अपने पीसी में इसे इंस्टॉल कर लेंगे, ठीक है। तो ये सारा प्रोसेस दोस्तों बहुत ही आसान है। जब दोस्तों ये माइक्रोसॉफ्ट एज आपके पीसी में इंस्टॉल हो जाता है उसके बाद आपको क्या करना है, आ, उसके बाद दोस्तों आपको जो है पीडीएफ ओपन करना है, ठीक है। तो दोस्तों आप इसे डबल क्लिक करके ओपन ना करें, ठीक है। इसे ओपन करने के लिए आप क्या करेंगे, इस पर आप राइट क्लिक करेंगे। पीडीएफ पे राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा ओपन विथ, ठीक है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ओपन विथ, आप इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा माइक्रोसॉफ्ट एज, ठीक है। इस पर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। यानी कि दोस्तों आपको इस पीडीएफ को माइक्रोसॉफ्ट एज एप्लीकेशन में ओपन करना है, ओके। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, फिट टू स्क्रीन का, इस पे आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से ये जो है आपके स्क्रीन पे बिल्कुल सही से फिट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दिखेगा थ्री डॉट, ठीक है। आप यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आप इसे जूम कर लेंगे, ठीक है। यानी कि यहाँ पे जो भी यूआरएल वगैरह दिख रहा था ब्राउजर का, वो सभी चीज़ें यहाँ पे नहीं दिखेगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप सबसे पहले पीडीएफ को ओपन कर लेंगे, ओके। उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, ओबीएस ओपन करेंगे, ठीक है। अगर आप ओबीएस के बारे में नहीं जानते हैं तो दोस्तों इस बारे में मैंने बहुत सी tutorial बना रखी है। दोस्तों ओबीएस लाइफ टाइम के लिए फ्री स्क्रीन रिकॉर्डर है, ठीक है। इससे आप पीपीटी रिकॉर्ड करके पढ़ा सकते हैं, PDF Record करके पढ़ा सकते हैं, या तो दोस्तों अगर आपको कंप्यूटर स्क्रीन रिकॉर्ड करना है तो वो सारी चीज़ें दोस्तों आप ओबीएस में कर सकते हैं। दोस्तों जितने भी बड़े बड़े एजुकेशनल यूट्यूब चैनल आप देखते हैं, सभी जो है अपने पीपीटी रिकॉर्ड करने के लिए, PDF Record करने के लिए OBS studio यूज करते हैं। तो दोस्तों अगर आप ओबीएस के बारे में नहीं जानते हैं तो दोस्तों इसके बारे में मैंने डिटेल में tutorial बना रखा है, तो वो देख करके दोस्तों आप ओबीएस को यूज करना सीख जाएंगे। लेकिन दोस्तों आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि अगर आपको पीडीएफ से पढ़ाना है तो उसके लिए आप ओबीएस में क्या क्या करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों उसके बाद आप ओबीएस ओपन कर लेंगे। ओबीएस ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है सोर्स में आपको यहाँ पे प्लस आइकन मिलेगा, प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है विंडो कैप्चर, विंडो कैप्चर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों आप ओके कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका जो है पीडीएफ दिखने लग जाएगा। अगर नहीं दिखता है तो दोस्तों आप यहाँ जो है यहाँ पे आपको विंडो ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे दोस्तों आप माइक्रोसॉफ्ट एज में जा करके ये आप विंडो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है और ओके कर देना है, ठीक है। इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप स्क्रीन के ऊपर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्म पे आएंगे और यहाँ दोस्तों आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फिट टू स्क्रीन, इस पर आप क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे जो है आपका पीडीएफ शो होने लग जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से इसे क्लोज कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आप इसे जो है एज ए video format में रिकॉर्ड करना है, तो रिकॉर्ड करने के लिए दोस्तों यहाँ पे आपको एक बटन मिलता है स्टार्ट रिकॉर्डिंग, ठीक है। स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। इस तरह से आप स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे क्लिक कर दीजिए और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से इसे मिनिमाइज कर दीजिए, ओके। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि फेस कैम के साथ वीडियो रिकॉर्ड करें, यानी कि यहाँ पे जो है पीडीएफ पे पढ़ाते हुए नजर आए, तो दोस्तों इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे दोस्तों आपको प्लस आइकन पे क्लिक कर लेना है। प्लस आइकन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है वीडियो कैप्चर डिवाइस, ठीक है। वीडियो कैप्चर डिवाइस पे आप क्लिक करेंगे।
उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से ओके करेंगे, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है डिवाइस का नाम आएगा, यानी कि आपने अपने लैपटॉप में अगर कोई वेबकैम कनेक्ट कर रखा है तो उसे आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने जो है लॉजिटेक का जो है एक वेबकैम कनेक्ट करके रखा है, तो वो यहाँ पे जो है आ गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको ओके कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप इसे जहाँ रखना चाहते हैं स्क्रीन के ऊपर वहाँ पे आप इसे रख लेंगे। और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ जो है इसके कॉर्नर से, तो दोस्तों यहाँ पे मैं इसे रख देता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप ये सारी चीज़ें कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए लॉक का आइकन है, तो यहाँ पे लॉक के आइकन पे क्लिक करके इसे आप लॉक कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों सारी चीज़ें रिकॉर्ड हो रही है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसे मिनिमाइज कर देना है, ठीक है। उधर दोस्तों आपका जो वीडियो है वो रिकॉर्ड हो रहा है। अब यहाँ पे आपके सामने क्या है, पीडीएफ है, ठीक है। और बाकी दोस्तों अगर आपके पास ग्राफिक पेन टैबलेट है जिससे कि स्क्रीन पे लिख लिख करके पढ़ाते हैं, तो ग्राफिक पेन टैबलेट जो है दो साइज में आता है। एक लगभग जो है सैंतीस सौ से चार हज़ार के बीच आएगा और एक जो आता है दोस्तों वो साढ़े छः हज़ार से सात हज़ार के बीच आता है, ठीक है। तो दोस्तों ग्राफिक पेन टैबलेट जो है आप अमेजॉन पे ट्राई कर सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों अगर आपको खरीदना है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां से भी दोस्तों आप जो है ग्राफिक पेन टैबलेट बाय कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आता है कि पीडीएफ पे हम लिखेंगे कैसे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ड्रॉ करने के लिए जो है यहाँ पे आपको एक पेन टूल दिया गया है, इस पे आप क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पेन आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे जो है ग्राफिक पेन टैबलेट की मदद से यहाँ पे लिख लिख करके बड़े आराम से पढ़ा सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों जो भी सवाल है आप इसे जो है यहाँ पे इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, यहाँ पे आपके पास जो है पेन है, पेपर है और सारा कुछ है, तो दोस्तों कैसे लिखना है, क्या लिखना है और कैसे पढ़ाना है ये आप मुझसे बेहतर जानते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये सारी चीज़ें दोस्तों आप कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको इरेज करना है, मिटाना है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको इरेजर मिल जाता है, तो इस तरह से दोस्तों आप इसे इरेज भी कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप ये सारी चीज़ें करेंगे, ठीक है। अगर दोस्तों मान लिया जाए कि आप कोई ऐसा चैप्टर पढ़ा रहे हैं जो कि एक पैराग्राफ है, ठीक है, जैसे कि कोई स्टोरी पढ़ा रहे हैं या ऐसा कुछ पढ़ा रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे आपको हाईलाइटर मिल जाता है, यहाँ पे हाईलाइटर लेंगे और यहाँ से दोस्तों आप जो है लाइन को हाईलाइट कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आप पढ़ाते जाएंगे। स्क्रॉल बटन होता है, उससे दोस्तों आप पीडीएफ को स्क्रॉल करते जाएंगे और बाकी जो भी चीज़ें हैं दोस्तों आप इस तरह से हाईलाइट कर करके भी पढ़ा सकते हैं। अगर दोस्तों कुछ लिखना है तो यहाँ से दोस्तों आप ड्रॉ टूल यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे ग्राफिक पेन टैबलेट से जो भी चीज़ें लिखना चाहें दोस्तों आप इस तरह से लिख लिख करके एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। और जब दोस्तों आपका पढ़ाया हुआ हो जाता है, ठीक है, पढ़ाया हुआ हो गया, उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अल्ट के साथ टैब दबाना है, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों आप ओबीएस में आ जाएंगे और यहाँ पे दोस्तों आपको स्टॉप बटन पे रिकॉर्डिंग पे क्लिक कर देना है, ठीक है।
जैसे दोस्तों आप स्टॉप रिकॉर्डिंग पे क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो जो है रिकॉर्ड होना बंद हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप ये सारी चीज़ें कर लेंगे। इस तरह से दोस्तों आप पढ़ाएंगे, रिकॉर्ड करेंगे। उसके बाद दोस्तों अगर आपको देखना है कि ये वीडियो हमारा कहाँ सेव हुआ है, कोई इसका आउटपुट देखना है, यानी कि आपको ये देखना है कि मेरा वीडियो कैसा रिकॉर्ड हुआ है और कहाँ सेव हुआ है, तो इसके लिए दोस्तों आप क्या करेंगे, फाइल टैब पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको मिलेगा शो रिकॉर्डिंग, शो रिकॉर्डिंग पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। तो शो रिकॉर्डिंग पे जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है वो वीडियो मिल जाएगा। हाँ, तो ये रहा दोस्तों हमारा वो वीडियो। अब चलिए दोस्तों मैं इसका आपको फाइनल आउटपुट दिखाता हूँ कि हमारा जो वीडियो रिकॉर्ड हुआ है, ठीक है, जो यूट्यूब पे अपलोड होने के लिए बिल्कुल रेडी है, ये हमारा वीडियो कैसे बना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है वीडियो कैप्चर डिवाइस, ठीक है, वीडियो कैप्चर डिवाइस पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आता है कि पीडीएफ पे हम लिखेंगे कैसे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ड्रॉ करने के लिए जो है यहाँ पे आपको एक पेन टूल दिया गया है, इस पे आप क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पेन आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे जो है ग्राफिक पेन टैबलेट की मदद से यहाँ पे लिख लिख करके बड़े आराम से पढ़ा सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों जो भी सवाल है आप इसे जो है यहाँ पे इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आपने देखा कि पीडीएफ पे लिख लिख करके पढ़ाना कितना आसान है, यानी कि दोस्तों बहुत ही सरल है और सिंपल है। दोस्तों आप इससे भी ज़्यादा और आसान तरीका आप चाहते हैं तो दोस्तों इसके लिए आपके पास फिर कैमटेसिया सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होना चाहिए। दोस्तों अगर आपके पीसी में या लैपटॉप में कैमटेसिया इंस्टॉल है तो दोस्तों आप इस पीडीएफ को ओपन कर लीजिए, ठीक है। बस आपको कुछ नहीं करना है, बस इस पीडीएफ को ओपन कर लेना है, चाहे ये जिस एप्लीकेशन में हो इसे आप ओपन कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे जो है थ्री डॉट पे क्लिक करके जो है इस तरह से फुल स्क्रीन में आप इसे ओपन कर लेंगे और यहाँ से दोस्तों आप इसे जो है इस तरह से पूरे स्क्रीन में कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो भी टूल है दोस्तों इसे आपको बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। बस दोस्तों आपने अगर कैमटेसिया आपने पीसी में इंस्टॉल कर रखा है तो दोस्तों बस आपको क्या करना है, पेन टूल के लिए जो भी आपने शॉर्टकट की सेटिंग किया है, जैसे कि मैंने पेन टूल के लिए जो है अल्ट की सेटिंग किया है, तो जैसे मैं अल्ट दबाता हूँ तो यहाँ पे देखिए पेन आ जाता है और यहाँ पे दोस्तों मैं लिख लिख करके बड़े आराम से पढ़ा सकता हूँ। तो दोस्तों अगर आप कैमटेसिया यूज करते हैं तो दोस्तों ये बहुत ही सरल है, ठीक है, बड़े आराम से आप पढ़ा सकते हैं। यहाँ पे पीडीएफ ओपन किया और जो भी आपने पेन टूल के लिए शॉर्टकट की रखा है वो शॉर्टकट की आप दबा दीजिए और उससे दोस्तों आप लिख लिख करके जो है पढ़ाना शुरू कीजिए। जो भी पढ़ाना है, जो भी लिखना है, ग्राफिक पेन टैबलेट आपके लैपटॉप में कनेक्ट है, सारा कुछ आपने कनेक्ट कर दिया और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिख लिख करके बहुत ही स्मूथली लिख लिख करके पढ़ा सकते हैं। फिर शॉर्टकट की दबाया और जो भी चीज़ आपने लिखा है वो डिलीट हो जाता है। फिर आपको यहाँ पे दूसरा सवाल एक्सप्लेन करना है या समझाना है, जो भी चीज़ें करना है तो दोस्तों आप अल्ट की दबाएंगे, यहाँ पे पेन आ जाएगा और पेन आने के बाद दोस्तों आप इन सवाल को जो है आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, पढ़ा सकते हैं। यहाँ पे जो भी दोस्तों आपको स्पेस मिला हुआ है यहाँ पे लिख लिख करके इसे समझा सकते हैं और पढ़ा सकते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे हमने जो ये सवाल जो टाइप किया है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने जो है पूरे पेज पे जो है ये सवाल टाइप किया है। बट दोस्तों आप चाहें तो आप जो है जब आप एम एस वर्ड में ये सवाल टाइप कर रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो है थोड़ा सा जगह रख सकते हैं एक्सप्लेन करने के लिए, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से दोस्तों आप पीडीएफ बना लेंगे और पीडीएफ बनाने के बाद दोस्तों आप जो है कैमटेसिया से स्क्रीन रिकॉर्ड करते हैं तो दोस्तों आप इस तरह से जो है बड़े आराम से पढ़ा सकते हैं। पर दोस्तों कैमटेसिया जो सॉफ्टवेयर है वो पेड सॉफ्टवेयर है, वो फ्री नहीं है, तो इसलिए दोस्तों सभी लोग जो है कैमटेसिया अफोर्ड नहीं कर सकते। तो दोस्तों इससे पहले जो मैंने आपको ओबीएस से रिकॉर्ड करने का तरीका बताया है वो आपके लिए बेस्ट हो सकता है, ठीक है। तो मैंने दोस्तों फ्री वाला और पेड वाला दोनों ही तरीके बताए हैं, दोनों ही आसान है दोस्तों, कोई भी जो है मुश्किल नहीं है, ठीक है। तो जो आपको तरीका पसंद हो उस तरीके से दोस्तों आप स्क्रीन रिकॉर्ड करके पीडीएफ पे लिख लिख करके पढ़ा सकते हैं। तो I hope दोस्तों कि ये वीडियो, ये tutorial आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें। दोस्तों अगर चैनल पे नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, क्योंकि दोस्तों इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए लेकर के आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों मिलता हूं फिर नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट tutorial में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।